हेलो यार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। तो बच्चों, आपके प्रैक्टिस पेपर में आज हम करने वाले हैं क्लास सेवन्थ का 2022-23 का मिड टर्म का EVENING का पेपर। तो इसे ध्यान से कीजिएगा बच्चों, क्योंकि इसी तरह के सवाल आपके आने हैं आपके एनुअल एग्जाम में भी, तो इन्हें हम कंटिन्यूसली करते चलेंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन के हैं 12 भाग यानी 12 पार्ट्स। तो सबसे पहले करेंगे इस एक क्वेश्चन को। तो इसमें सबसे पहला है बच्चों आपका, घास डैश से भरपूर होता है जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। The grass is rich in dash type of a carbohydrate. तो ये है बच्चों आपका सेल्यूलोज। ये क्या है? एक तरह का आपका कार्बोहाइड्रेट है बच्चों। फिर आपका इसका दूसरा भाग बच्चों, शैवाल का रंग डैश की उपस्थिति होने से हरा होता है। Algae are green in colour due to the presence of. तो बच्चों आप छोटी क्लासों से पढ़ते आ रहे हैं कि ग्रीन प्लांट्स में क्लोरोफिल होता है, ग्रीन प्लांट्स में क्लोरोफिल होता है। तो एल्गी या शैवाल अगर उसका रंग हरा है तो वो भी एक प्लांट का ही पार्ट है और प्लांट का ही एक एग्जाम्पल है। तो उसमें क्लोरोफिल होने की वजह से ही वो क्या है, ग्रीन इन कलर है। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा, algae are green in colour due to the presence of chlorophyll. शैवाल का रंग क्लोरोफिल की उपस्थिति से होने से हरा होता है बच्चों। फिर इसका बच्चों तीसरा भाग, सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण करना और उसके उपयोग की विधि को डैश कहते हैं। Dash is the mode of taking food by an organism and its utilization by the body. तो उसे न्यूट्रिशन या पोषण कहते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, चलिए इसका चौथा भाग देख लेते हैं। अमरबेल में क्लोरोफिल नहीं होता है। Chlorophyll is not present in Cuscuta plant. तो ये सही है बच्चों, इसी की एब्सेंस की वजह से, यानी यही प्रेजेंस ना होने की वजह से वो क्या करता है, वो दूसरे पेड़ पौधों पर अपना न्यूट्री जो खाने के लिए डिपेंडेंट रहता है बच्चों। फिर इसका पांचवा भाग बच्चों, भोजन को शरीर में ले जाने की प्रक्रिया को पाचन कहते हैं। The process of taking food into the body is called digestion. तो डाइजेशन क्या है, ये जो फूड को शरीर को में भोजन ले जाने की प्रक्रिया नहीं है बच्चों। तो ये क्या हो गया आपका, तो ये हो गया आपका फॉल्स बच्चों।
या गलत। फिर है इसका छठा भाग बच्चों, गति का मूल मात्रक मीटर पर आवर है, यानी metre per hour is the basic unit of speed. तो ये भी क्या आपका गलत है बच्चों या फॉल्स है, क्योंकि मीटर पर सेकंड होती है इसकी यूनिट। फिर इसका सातवां भाग बच्चों, सरल लोलक वृत्तीय गति प्रदर्शित करता है। Simple pendulum shows circular motion. तो simple pendulum circular motion show नहीं करता बच्चा, to and fro movement show करता है। तो ये वाला भी आपका हो गया गलत। फिर इसका आठवां भाग है बच्चों, आठवां भाग क्या कहता है, कार्बोहाइड्रेट के ट्रेट के पूर्ण पाचन के बाद कौन सा पदार्थ बनता है? Which substance is formed after complete digestion of carbohydrate. तो कंप्लीट डाइजेशन के बाद कार्बोहाइड्रेट के बनता है आपका ग्लूकोज। ठीक है बच्चों। फिर है, इसमें अथवा है बच्चों, अथवा वाले क्या है, ऐसे दो जंतुओं के नाम लिखिए जिनमें रूमन पाया जाता है। Name two animals in which rumen is present. तो वो कौन से हैं बच्चों आपके, वो आपके काऊ, गोट, यानी रूमनंथी जो एनिमल्स हैं उनके बारे में नाम लिखने हैं बच्चों आपको। फिर है इसका नौवां भाग बच्चों, नौवां भाग क्या कहता है, घटपर्णी पौधे में पौधे का कौन सा भाग घड़े जैसी संरचना में परिवर्तित या संशोधित होता है? In pitcher plant which part of the plant is modified into pitcher like structure. तो वो होती हैं आपकी लीव्स या पत्तियां जो होती हैं बच्चों वो। फिर है बच्चों आपका दसवां भाग, अमीबा के उस भाग का नाम लिखिए जिसमें पाचक रस स्रावित होता है। Name the part in the amoeba which where digestive juices are secreted. तो वो आपका कहलाता है बच्चों फूड वैक्यूल, जिसे हम हिंदी में कह देते हैं रसधानियाँ। ठीक है, इसमें अथवा वाला भाग दिया हुआ बच्चों वो क्या है, मानव पाचन तंत्र में भोजन के पचे हुए पदार्थ का अवशोषण कहाँ होता है? Where does the absorption of digested digestive substances of food occur in human digestive system. तो ये होता है बच्चों आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में, जिसे हम क्या कह देते हैं, छोटी आंत या क्षुद्र आंत कह देते हैं बच्चों। फिर है आपका इसका बच्चों ग्यारहवां भाग, उस उपकरण का नाम लिखिए, बताइए जिसका उपयोग वाहन को की चाल मापने के लिए किया जाता है। Name the device use to measure speed of moving vehicles. तो वो होता है आपका स्पीडोमीटर, जिसे हम कह देते हैं चाल मापी बच्चों। ठीक है, फिर है आपका इसका बारहवां भाग बच्चों, एक एथलीट के दौड़ते समय हाथों द्वारा किस प्रकार की गति प्रदर्शित होती है? Which kind of motion is shown by moving hands of an athlete in a race. तो वो पीरियोडिक या ऑसिलेटरी मोशन करता है बच्चों। ठीक है, वो क्या करता है, पीरियोडिक या ऑसिलेटरी मोशन करता है। तो बच्चों यहाँ पे होता है आपका सेक्शन ए का क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट, जिसके थे बारह भाग। अब आगे करेंगे हम सेक्शन बी को नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ होती है आपकी वीडियो कंप्लीट बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.